जय जय माता दी मित्रों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको एक ऐसा सिद्ध महाचमत्कारी यंत्र बताऊंगा। इस यंत्र को बनाने से इतनी ज़्यादा ब्रह्मांड की शक्तियां आपके पास आ जाएगी कि आप अपने हर कार्य में सफलता को निश्चित कर लेंगे। हर चीज़ों की सफलता और असफलता सिर्फ व्यक्ति के ग्रहों के कारण ही होता है। अगर कोई ग्रह उसके कमज़ोर है या फिर बहुत ही ज़्यादा कहा जाए उसका साथ नहीं दे रहा है उसके ग्रह, तो ही व्यक्ति को कोई भी कार्य में सफलता या असफलता हाथ लगती है। और संपूर्ण सृष्टि उसके नौ ग्रह और उसके कर्मों के आधार पर है। कर्मों से ग्रह तय होते हैं, ग्रहों की स्थिति तय होती है और ग्रहों की स्थिति से ही व्यक्ति के कोई भी कार्य में सफलता और असफलता निर्भर करती है। विजय यंत्र अर्थात एक ऐसा यंत्र है, इस यंत्र के बारे में कहा जाता है कि अगर कोई भी व्यक्ति, यह पुरातन से चला आता है और बहुत ही प्राचीन यंत्र है, इस यंत्र को पुराने जमाने में राजा और महाराजा जब युद्ध लड़ने जाते थे तो निश्चित तौर पर इस यंत्र को पहले अपने पास रखते थे, पूरी विधि और विधान से, उसके बाद ही युद्ध में जाते थे और निश्चित तौर पर उनकी सफलता भी उसके कदम चूमती थी। यह महाविजय यंत्र जो है इतना प्राचीन है मित्रों कि हर बार इसका प्रयोग गोपनीय रूप से किया जाता है और गोपनीय तरीके से इसका जो है प्रभाव आपको देखने को मिलता है। प्रभाव वही है जो आप चाहते हैं वैसा होने लगता है हर कार्य में सफलता के लिए, चाहे कोई भी क्षेत्र हो, घर परिवार या फिर व्यापार व्यवसाय या फिर आपके प्यार से या फिर किसी भी क्षेत्र का हो, हर कार्य के लिए यह यंत्र। इस यंत्र को जैसा बनाया गया है उसे बहुत ही बारीकी से देखते हुए एक भोजपत्र में गोरोचन की स्याही से, कलम कोई सा भी बना लीजिए, गोरोचन की स्याही से इसे अंकित करना है भोजपत्र में, अच्छे से अंकित करना है मित्रों। और उसके बाद इस यंत्र को पूजा पाठ करके विधि विधान से दीपक जलाकर, अर्थात इसे पूर्ण रूप से शुद्ध करके अपने पास रखना है। इसे बनाने के लिए आपको मंगलवार के दिन ब्रह्म मुहूर्त में यह कार्य करना है। ब्रह्म मुहूर्त का अर्थात है सूर्य उदय से पहले भी करेंगे तो भी चलेगा। और उसके बाद इसे सिर्फ अपने पास ही धारण रखना है, किसी व्यक्ति को देना नहीं या फिर किसी व्यक्ति के हाथ नहीं लगना चाहिए, अन्यथा इसकी शक्ति, इसकी जो ऊर्जा ब्रह्मांड से खींचने की क्षमता है वह उस व्यक्ति को भी मिल जाएगा। और अगर यह यंत्र के बारे में कोई समस्या हो तो नंबर पर व्हाट्सएप या मैसेज कर सकते हैं। जय जय माता दी मित्रों।